दोस्तों, कुछ टाइम पहले सरकार ने एक नोटिस जारी किया था, जिस में नोटिस में बताया गया था कि आपका जो Pancard है उसको aadhar card से link करना अनिवार्य है। तो सरकार ने Pancard को aadhar card से link करना अनिवार्य कर दिया है। इसके लिए सरकार ने एक डेडलाइन रखी थी इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस, लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये डेडलाइन सरकार ने अब बढ़ा दी है और इसकी डेडलाइन अब तीस जून दो हज़ार तेईस रख दी है। तो तीस जून दो हज़ार तेईस से पहले आपको जो भी Pancard आपका है वो aadhar card से link करना अनिवार्य है, नहीं तो जो आपका Pancard है वो इनवैलिड हो जाएगा और तीस जून के बाद आपका वो कोई काम का नहीं रहेगा। इसलिए आप तीन तीस जून से पहले जितना जल्दी हो सके अपने Pancard को aadhar card से link कर ले, नहीं तो फिर आपको बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप Pancard को aadhar card से कैसे link कर सकते हैं और अपने Pancard का स्टेटस कैसे जान सकते हैं कि आपका Pancard aadhar card से link है या नहीं। तो आज मैं वीडियो में आप सबको यही बताऊंगा। बस वीडियो में एंड तक बने रहना है ताकि आप ये वीडियो देख के खुद अपने घर पे Pancard को aadhar card से link कर सकें। आप खुद मोबाइल से या लैपटॉप से घर बैठे अपने आधार Pancard को aadhar card से बहुत ही आसानी से link कर पाएंगे और आपको कोई भी साइबर कैफे पे पैसे दे के link करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पहले आपको यहाँ पे गूगल क्रोम में जाना है। गूगल क्रोम में जाने के बाद आप यहाँ पे income tax टाइप कर देंगे और एंटर कर देंगे। जैसे ही आप income tax टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पे income tax डिपार्टमेंट की एक साइट ओपन हो जाएगी। आप उस पर यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले यहाँ फर्स्ट पे जो भी income tax की वेबसाइट है वो यहाँ पे W W dot income tax dot G O V dot in उस पर आप क्लिक कर देंगे। ठीक है, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन शो होंगे। तो आपको यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो link Aadhaar स्टेटस का आपको शो हो रहा होगा, आप उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे Pancard और आधार नंबर का यहाँ पे आपको बॉक्स शो होंगे। तो आपको सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि आपका Pancard जो है aadhar card से link है या नहीं है।
अगर link नहीं है तभी आप उसको link कर पाएंगे। तो आप ये घर बैठे बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। ये आप अपने मोबाइल पे भी देख सकते हैं या लैपटॉप पे भी, दोनों पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे Pancard का ऑप्शन दिया हुआ है। तो आप यहाँ पे Pancard, जो भी आपका Pancard है या किसी भी फैमिली मेम्बर्स का अगर आप Pancard देखना चाहते हैं तो आप उसका Pancard भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे Pancard टाइप कर लिया है। Then आपको यहाँ पे सेकंड ऑप्शन देखेगा aadhar card. तो यहाँ पे आपको जो भी aadhar card है आपका या जो भी फैमिली मेम्बर्स का, तो आप यहाँ पे aadhar card टाइप कर देंगे। तो ये मैंने यहाँ पे Pancard और aadhar card दोनों टाइप कर दिए हैं। Then उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एक व्यू link आधार स्टेटस का आपका ऑप्शन दिखेगा। तो आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो भी Pancard या aadhar card है उसका यहाँ पे स्टेटस शो कर देगा। तो यहाँ पे आपको शो हो रहा है कि PAN not linked with Aadhaar, please click on link Aadhaar link to link your Aadhaar with PAN. मतलब यहाँ पे इसका जो भी मैंने यहाँ पे डिटेल डाली है वो Pancard यहाँ पे aadhar card से link नहीं है, इसलिए उसने यहाँ पे link करने के लिए मुझे बोला है। तो आप इस जो भी यहाँ से आप स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका Pancard आपके aadhar card से link है या नहीं है। अगर यहाँ पे आपका Pancard अगर link होता है तो आपको मैं बता दूँ यहाँ पे क्या ऑप्शन होएगा। तो मैं एक बार दूसरा Pancard यहाँ पे टाइप करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे नीचे मैं aadhar card डाल देता हूँ। मैंने यहाँ पे ये पैन और aadhar card यहाँ पे टाइप कर दिए हैं। Then आप यहाँ पे we link Aadhaar status पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन होएगा कि जो भी आपका Pancard है वो already linked to given Aadhaar number. तो जो भी आपका यहाँ पे Pancard दिया हुआ है वो aadhar card से link है। तो आपका जो भी link होगा आपको यहाँ पे ये ये ऑप्शन यहाँ पे शो होएगा, और जो आपका link नहीं होगा, जो मैंने पहले आपको दिखाया था, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे स्टेटस आपका शो हो जाएगा। तो इससे आप आसानी से जिसका link नहीं है उसको link कर सकते हैं, और अगर link है तो आप उसका स्टेटस यहाँ पे जान सकते हैं। तो आगे मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका Pancard अगर link नहीं है तो उसको link कैसे करेंगे, तो वो आगे हम देखते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे Pancard और aadhar card यहाँ पे टाइप किया तो उसके बाद मेरा यहाँ पे स्टेटस हो गया कि जो भी आपका Pancard है वो link नहीं है। तो अब आपको link करना आपको मैं बताऊंगा। तो जैसे ही आपको ये ऑप्शन होएगा तो आप यहाँ पे link आधार का आपको यहाँ पे ब्लू कलर का हाईलाइट दिखेगा, तो आप उस पर क्लिक कर देंगे।
क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दोबारा आपको यहाँ पे Pancard और aadhar card टाइप करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे आपको एक नोट्स होएगा, तो आप यहाँ पे नोट में पढ़ेंगे कि following category are exempted from Aadhaar PAN linking, कि आपको यहाँ पे कौन कौन किसके लिए यहाँ पे Pancard जो है aadhar card से link करना अनिवार्य है। ठीक है, अगर यहाँ पे not a citizen of India है, अगर आपका आप इंडिया के सिटीजन नहीं है तो आपके लिए यहाँ पे अनिवार्य नहीं है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पे जो भी एज एटीन अबो है उसके लिए भी ये अनिवार्य नहीं है। अगर यहाँ पे आप इन स्टेट से बिलोंग करते हैं, आसाम, मेघालय और जम्मू कश्मीर, अगर आप इन तीनों स्टेट से अगर आप बिलोंग्स करते हैं तो आपके लिए भी ये link करवाना अनिवार्य नहीं है। ठीक है, ये थी यहाँ पे नोट दिए हुए हैं। तो ये अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं तो आपका जो भी Pancard है आपको link करवाना अनिवार्य नहीं है। Then अब देख लेते हैं आप Pancard को aadhar card से कैसे link करते हैं। तो मैं यहाँ पे Pancard और aadhar card टाइप कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे Pancard और aadhar card दोबारा से टाइप कर दिया। Then आपको यहाँ पे एक ऑप्शन होएगा वैलिडेट का, तो आप उस पर क्लिक कर देंगे। तो वैलिडेट करने के बाद आपको यहाँ पे एक बॉक्स होएगा payment details not found for this PAN, कि आपके लिए पेमेंट के बारे में बताएगा कि आपकी इस Pancard के अकॉर्डिंग आपकी पेमेंट यहाँ पे नहीं हुई है। तो आपको यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, आप उन इंस्ट्रक्शन को यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो आपको बता दूं कि आपको यहाँ पे सरकार ने एक नोटिस में जारी किया कि आपको Pancard अगर आप अभी link करवाते हैं तो आपको यहाँ पे एक हज़ार रुपये यहाँ पे फीस के साथ आप link करवा सकते हैं। ठीक है, तो ये नोट नोटिस में यहाँ पे लिखा हुआ कि आप जो भी Pancard link करवाओगे आपको एक हज़ार रुपये यहाँ पे पेमेंट करनी होगी। तो पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पे continue to pay through e pay tax पे क्लिक कर देंगे। तो वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पैन नंबर टाइप करने के लिए बोलेगा और सेकंड आपको यहाँ पे कंफर्म पैन नंबर दोबारा से आपको यहाँ, तो ये मैंने यहाँ पे दोबारा अपना Pancard यहाँ पे टाइप कर दिया है। और ये आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर देना है, जो भी आप मोबाइल नंबर दोगे आपको यहाँ पे एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी आप यहाँ पे एंटर करोगे तभी आपको आप, आप यहाँ से आगे जा सकते हैं। तो आपको वही वाला मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है जो आपके पास करंट टाइम पे है, ताकि आपको जो भी ओ टी पी आई आप यहाँ पे डाल सकें। तो मैं यहाँ पे तो मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाला ऑप्शन दिखेगा, आप उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी आप यहाँ पे टाइप कर देंगे।
तो ये मैंने यहाँ पे मोबाइल जो ओ टी पी मेरे पास आया था वो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया है। Then आप अगर आपके पास ओ टी पी नहीं आता तो आप यहाँ पे रीसेंड ओ टी पी कर सकते हैं और आप थ्री अटेम्प्ट्स में ही आप ओ टी पी यहाँ पे रीसेंड कर सकते हैं। अगर आप इससे ज़्यादा अटैम्प्ट करोगे तो आपका यहाँ पे ओ आगे यहाँ पे कंटिन्यू नहीं करेगा। तो आप यहाँ पे मैंने ओ टी पी डाल दिया तो आप इसको कंटिन्यू कर देंगे। जैसे ही कंटिन्यू करेंगे आपको यहाँ पे ऊपर बॉक्स में शो होगा you have successfully verified through mobile O T P, click continue to make any payment. तो आपका यहाँ पे ओ टी पी जो भी है सक्सेसफुली हो चुका है। Then आप इसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। आपको यहाँ पैन नंबर के साथ आपको जो भी जिसका भी पैन नंबर है आपको यहाँ पे नेम शो हो जाएगा। Then आपको यहाँ पे कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, आपको जो फर्स्ट वाला बॉक्स हो रहा है income tax, यहाँ पे इस वाले सेक्शन को आप प्रोसीड कर देंगे। तो आप प्रोसीड करने के बाद आपको यहाँ पे असेसमेंट ईयर पूछा जाएगा। तो असेसमेंट जो भी आपका यहाँ पे करंट शो हो रहा है, जैसे मैं आप यहाँ पे आपकी डेडलाइन अगर आपको यहाँ पे बढ़ा दी है तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर, जैसे मेरा यहाँ पे बाईस तेईस चल रहा है तो आपका जो भी असेसमेंट ईयर होगा वो यहाँ पे तेईस चौबीस शो होएगा, क्योंकि असेसमेंट ईयर आपका फाइनेंस ईयर से एक साल ज़्यादा होता है। तो मेरा यहाँ पे बाईस तेईस में अगर मैं यहाँ डाल रहा हूँ तो आपका असेसमेंट ईयर यहाँ पे तेईस चौबीस होगा, तो आप यहाँ पे तेईस चौबीस यहाँ पे सिलेक्ट कर देंगे। Then type of payment minor head, तो आपको यहाँ पे जो भी टाइप करनी है तो आपको यहाँ पे जो भी फर्स्ट वाला ऑप्शन है अदर रिसिप्ट फाइव हंड्रेड, तो आपको इसमें फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। तो ये ऑप्शन शो करने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे तो आप यहाँ पे नीचे जाएंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पे अदर्स के अंदर जो भी आपके यहाँ हज़ार फीस है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे शो हो जाएगी। Then उसको आप यहाँ पे कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपको यहाँ पे बैंकिंग के बारे में पूछा कि आप किस तरीके से पेमेंट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड और यहाँ आर टी जी एस और एन ई एफ टी के थ्रू भी आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो आपको link करने के लिए आपको यहाँ पे हज़ार रुपये की पेमेंट करनी पड़ेगी, तभी आपका यहाँ पे Pancard link हो पाएगा। बिना फीस के आपका Pancard link नहीं होगा। तो आप यहाँ पे कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट करके आप यहाँ पे उसको पेमेंट कर सकते हैं। अगर पेमेंट गेटवे से अगर करना चाहते हैं तो उससे भी कर सकते हैं।
तो आपको नेट बैंकिंग से करनी है तो आपको यहाँ पे बैंक दिए हुए हैं, आप इन बैंक को सेलेक्ट करके आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। जैसे ही मैं मान लो कोई भी बैंक सेलेक्ट कर देता हूँ, जैसे मैं यहाँ कोटक महिंद्रा बैंक सेलेक्ट करता हूँ तो आप इसको कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपको यहाँ पे पेमेंट डिटेल्स आ जाएगी कि आपकी payment details assessment year financial ये है और जो भी आपकी यहाँ पे डिटेल्स है, आप पेमेंट मोड आ जाएगा और जो बैंक नेम है आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पे शो हो जाएगी। और आपको यहाँ पे जो भी आपकी पेमेंट है हज़ार रुपये वो यहाँ पे आपको सेव हो जाएगी। तो आप उसको यहाँ पे पे नाउ कर देंगे। तो पे नाउ करने के बाद आपको यहाँ पे आप नीचे टर्म एंड कंडीशन है, आप इसको पढ़ भी सकते हैं जो भी टर्म कंडीशन दी हुई है। और आपको नीचे यहाँ पे ड्रैग करके जो भी I agree to term and condition इस पर क्लिक करके आप यहाँ सबमिट टू बैंक कर देंगे। तो सबमिट टू बैंक करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी आप नेट बैंकिंग से अगर आप यहाँ पे पेमेंट करना चाहते हैं तो आपसे ये डिटेल मांगेगा कि आपका जो भी सी आर एन नंबर है या जो नेट बैंकिंग पासवर्ड है, एम पी एन है, कैप और कैप्चर यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो आपको टाइप करके यहाँ पे सिक्योर लॉगिन कर देना है। तो आपकी जो नेट बैंकिंग की डिटेल है वो आप यहाँ पे टाइप करके अपना यहाँ सिक्योर लॉगिन से आप एंटर कर, करके आप पेमेंट यहाँ पे कर सकते हैं। तो पेमेंट करने के बाद आपको यहाँ पे जब आपकी पेमेंट हो जाएगी तो आप जो भी income tax डिपार्टमेंट से एक आपको रिसिप्ट शो होएगी कि आपकी आप सक्सेसफुली आपकी पेमेंट हो चुकी है और जो भी आपका Pancard है वो aadhar card से link हो जाएगा। तो मैं आपको बता दूं जैसे ही आपकी पेमेंट हो जाएगी तो जस्ट उसके बाद आपका link शो नहीं होएगा, आपका यहाँ पे टाइम लगेगा एक या दो दिन। दो दिन के बाद आपका अगर दोबारा से चेक करोगे तो आपका जो भी Pancard है वो aadhar card से link आपको शो हो जाएगा। तो दोबारा से आप जैसे ही पेमेंट कर दोगे तो दो दिन बाद आपको दोबारा से चेक करना है, सेम वही income tax पे जाके सेम वही जाके आप दोबारा से दो दिन बाद आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं link आधार स्टेटस पे क्लिक करके। तो यहाँ पे आप जैसे ही अपना पैन नंबर और aadhar card नंबर यहाँ पे डालोगे तो आपका और प्रोसीड करोगे तो जो आपका यहाँ पे जो भी Pancard है वो यहाँ पे link हो चुका होगा। तो इससे आप बहुत ही आसानी से घर बैठे मोबाइल से या लैपटॉप से यहाँ बहुत ही आसानी से आप अपने Pancard को link कर सकते हो और आपको कोई भी साइबर कैफे पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको समझ में आ गया होगा कि आप आपको ये ज़रूरी है तीस जून से पहले link करवाना, नहीं तो आपको यहाँ पे जो भी Pancard है वो इनवैलिड हो जाएगा और आपका किसी भी काम का वो नहीं रहेगा। या फिर जो भी अगर मान लो गवर्नमेंट आगे डेट बढ़ाती है तो बहुत ज़्यादा लेट फीस के साथ आपको दोबारा से link करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है आप तीस जून से पहले अपना जो भी Pancard है वो यहाँ पे link कर लें। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो जाते जाते वीडियो में बने रहने के लिए आपका।